सो हेलो एवरीवन, तो फाइनली एसएससी ने सीजीएल के बाद अभी MTS that is multitasking staff के भी ऑफिशियल एग्जाम डेट्स को अनाउंस कर दिया है। एग्जाम डेट्स हो सकता है आपको पता भी चल गई हो, जो कि है थर्टी सितंबर से लेकर फोर्टीन नवंबर। यानी अभी से अगर हम कैलकुलेट करें तो आपके पास डेढ़ महीने एग्जाम के लिए, और डेढ़ महीने तक एग्जाम चलेगा भी, यानी डेढ़ महीने बाद एग्जाम होगा और डेढ़ महीने तक एग्जाम होगा आप लोगों का SSC MTS का। क्यों? क्योंकि बहुत सारे नंबर ऑफ फॉर्म्स यहाँ पे भरे गए हैं। If I am not wrong पचास लाख से भी ऊपर यहाँ पे आ, मतलब शायद सत्तावन लाख ऐसा कुछ, फिफ्टी सेवन लाख ऐसा नंबर है जो इस बार टोटल फॉर्म अप्लाई हुआ है। तो इसी वजह से डेढ़ महीने तक आप लोगों का एग्जाम चलने वाला है। सीजीएल का जो एग्जाम खत्म होगा वो ट्वेंटी सिक्स सितंबर को खत्म होगा, यानी कि सीजीएल से जस्ट चार दिन बाद, यानी कि जो सीजीएल में चीज़ें आने वाली हैं वो आपके लिए बहुत ही क्रूशियल रोल प्ले करने वाली हैं। अब मुझे पता है इस वीडियो में तुरंत कमेंट आएंगे कि सर जीके को स्ट्रैटेजी को लेके, तो इसी वजह से इस वीडियो में ही मैं जीके के स्ट्रैटेजी भी साथ में अटैच किए दे रहा हूँ। स्ट्रैटेजी वीडियो बोल लीजिए, जो भी समझना समझ लीजिए। यहाँ पे काफ़ी लोगों को पहले से ही पता है कि क्या करना है और वो लोग कर रहे हैं उस चीज़ को लेके। लेकिन जो भी मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो चाहे आप कर चुके हों, चाहे कर रहे हों, चाहे आप ज़ीरो हों जीके में, जो आपकी सेक्शन टू में जो जीके आती है जिसमें कि टोटल आपके ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस आते हैं, जो कि टोटल सेवेंटी फाइव मार्क्स आपके कॉन्स्टिट्यूट करते हैं, इसमें आप मैक्सिमम स्कोर करेंगे अगर आप अभी भी ज़ीरो हैं जीके में फिर भी। लेकिन आपको शिद्दत के साथ लगना पड़ेगा। और सिर्फ मैं आपको एक का दुक्का ही सोर्स बताऊंगा और ज़्यादा नहीं, और फ्री सोर्सेज हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये डेट पहले तो ध्यान में रख लीजिए और आपको अपने थर्टी सितंबर के हिसाब से या फिर आप फर्स्ट अक्टूबर के हिसाब से अपनी प्रिपरेशन करिए कि भाई मेरा स्टार्टिंग में ही होगा, यानी कि आप ये मान के चलिए कि आपके पास डेढ़ महीना तो बाकी है ही है, मतलब ये डेढ़ महीना तो पक्की बात है। बाकी जो इसके एक्स्ट्रा अलावा अलावा आपको मिल जाता है, मान लो फॉर एग्जांपल आपका अक्टूबर एंड में जाके एग्ज़ाम होता है तो आपके पास ढाई महीने हैं अगर देखा जाए एक तरह से तो, लेकिन आपको अभी मान के चलना है कि डेढ़ महीने आपके एग्ज़ाम के लिए। और इसमें जो खासकर जीके को लेके, क्योंकि जीके को लेके काफ़ी लोगों का डर रहता है, तो वो आराम से केटर किया जा सकता है। कैसे किया जा सकता है वो ध्यान से सुन लीजिए। तो चैनल की आप प्लेलिस्ट सेक्शन पे आएंगे तो प्लेलिस्ट में काफ़ी लोग ये कर रहे हैं जैसे मैंने बताया, तो वो कंटिन्यू रहेंगे, उन्हें तो कुछ चेंज करने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि यहाँ पे भी मैं कोई स्ट्रैटेजी चेंज नहीं करने वाला हूँ, सेम ही है जो मैंने पहले ही बताई थी। यहाँ पे GK PYQ series part four आपको करके दिखेगा, ठीक है। ये मैंने अभी ली है और आज ही ये ख़त्म हुई है, आज ही इसका लास्ट लेक्चर ख़त्म हुआ है। टोटल तीस लेक्चर है इसमें, सिर्फ और सिर्फ तीस लेक्चर, ठीक है। जब आप करेंगे तो फिर आपको समझ में आएगा तीस लेक्चर कैसे हैं। अगर मैं ये आपको दावे के साथ कह सर कह रहा हूँ, ये आप बस तीस लेक्चर कर लीजिए, इसको ढंग से रिवाइज़ कर लीजिए, घोट के पी लीजिए। अगर आप इसके अलावा कुछ भी नहीं करते हैं, इसके अलावा आपने कुछ भी नहीं किया है और ना ही इसके अलावा आपको कुछ भी करना पड़ेगा, ठीक है, तो आप मैक्सिमम ही स्कोर करके आएंगे वहाँ पे जीके में, ये मैं आपसे बोल सकता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे एक और सीरीज है सीरीज़ है जो कि कल से स्टार्ट हो रही है और वो है हमारे वन शॉट लेक्चर्स की, क्योंकि सीजीएल के लिए भी और एक चीज़ अपने दिमाग से एकदम हटा देना, ठीक है, कि सीजीएल की ये जीके है, ये एमटीएस की जीके है, एसएससी जब भेदभाव नहीं करते तो आप क्या भेदभाव करते हैं, ठीक है, चाहे वो कोई भी एग्जाम ले लो, MTS, CHSL, CPO, CGL हो, सिलेक्शन पोस्ट हो, जेई हो, कुछ भी डिफरेंस नहीं रहता है when it comes to GK.
कल से ही हम लोग वन वीडियो की स्टार्ट, मतलब वन शॉट ये हमारा वन वीडियो वन टॉपिक या फिर हमारा ये वन शॉट लेक्चर स्टार्ट हो रहा है, जहाँ पे हम लोग एक वीडियो में पूरा ही सब्जेक्ट ख़त्म करने वाले हैं। अगर आपको ऐसा है कि नहीं सर हमारे जो बाकी सब्जेक्ट्स भी हैं वो भी काफ़ी वीक हैं तो हम जीके में उतना टाइम नहीं दे पाएंगे, तो इन लेक्चर से भी आप अपना जीके का पोर्शन ख़त्म कर सकते हैं। अगर आपको है कि सर हम, आ, उतना ज़्यादा टाइम नहीं है, ठीक है, उतना बहुत ज़्यादा टाइम नहीं है और हम, आ, बाकी सब्जेक्ट्स भी हमारे काफ़ी वीक हैं, बहुत वीक हैं, तो फिर I would advice कि इस सीरीज़ में रेगुलर हो जाइए। कोई भी कीजिए एक, लेकिन उसमें रेगुलर रहिएगा और उसको पूरा ख़त्म करिएगा और उसको उसके अच्छे से नोट्स को रिवाइज़ करेगा। अब इसमें क्या है कि इसमें नोट्स हैं बाकायदा बने हुए प्रॉपर, तो इसीलिए मैं आपको ये पी वाई क्यू पार्ट फोर ही एडवाइस कर रहा हूँ। और रीज़न इसका ये भी है कि मान लेते हैं ये P Y Q series part four है, तीस लेक्चर, अगर आप अभी से भी डेली एक एक लेक्चर लेके चलते हैं तो आपके पास एटलीस्ट चालीस दिन तो ही है, चाहे भले आप कितना ही लेट इस वीडियो को क्यों ना देख रहे हो, चालीस दिन तो ही है, तो भी आपके आराम से, ये तो मैं एकदम गिरी हालत में बोल रहा हूँ कि चालीस दिन आपके पास, तो चालीस दिन में आप आराम से विद रिविजन तीस लेक्चर कर सकते हैं। और ये तो मतलब बहुत हाई प्रोबेबिलिटी है कि इससे ज़्यादा ही आप लोगों के पास दिन है। तो अब जितने भी आपके पास दिन हैं, जब ये ख़त्म हो जाएगा तब जब आपको रिवीजन करना होगा तो ये आप रिवीजन करिएगा, जिससे अभी सीजीएल वाले रिवाइज़ करने वाले हैं, इसे सीजीएल वाले अभी रिवाइज़ करने वाले हैं, तो आपका जब ये ख़त्म हो जाएगा तब इस पर आप रिवीजन कर लीजिएगा इससे। तो I would अभी के लिए तो यही एडवाइस करूँगा, इस पर रेगुलर हो जाइए, आज ही सीरीज़ ख़त्म हो जाइए लाइव, ठीक है। और इसको ख़त्म, और यहाँ पे इस पे मत जाइएगा सीजीएल लिखा हुआ है, बिल्कुल सीजीएल लिखा हुआ है क्योंकि अभी सीजीएल एग्जाम लगा हुआ है, लेकिन अगर आप अभी भी उस मतलब जोन में हैं जहाँ पे आपको ये पता ही नहीं है कि सीजीएल और एमटीएस में मतलब डिफरेंस होता है कि नहीं होता है, इसका मतलब आपने पीवाईक्यूज़ कभी देखे ही नहीं है बिल्कुल भी, ठीक है। तो ये इसको ढंग से इसको करिए, उसको फिनिश करने के बाद ये जो वन शॉट लेक्चर की सीरीज़ है इस पर रेगुलर हो मतलब या इससे आप रिवीजन बाद में कर लीजिएगा जब आपका सारा कुछ यहाँ पे हो जाए। इससे बेटर और कुछ नहीं हो सकता है इन लास्ट डेज़ में आपके लिए, कुछ भी नहीं। यही सीजीएल वाले करके जाने वाले हैं, आप देख लीजिएगा जब इनका एग्ज़ाम स्टार्ट होगा फ्रॉम नाइन सितंबर, तो रुझान आप ही खुद ही देख लीजिएगा। और यहाँ पे जब सीजीएल का एग्ज़ाम होगा तो मैं डेली बेसिस पे आपको मतलब बताऊँगा किस तरह से क्या क्वेश्चंस आए हैं, और उसके बेसिस पे एमटीएस के लिए भी साथ साथ गाइड करता रहूँगा। और एमटीएस के लिए वो चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली हैं जो हमारे सीजीएल एग्ज़ाम में होंगी, उससे हमें पता चल जाएगा। और करंट अफेयर्स, सब कुछ करंट अफेयर्स का ही मैं बता दूं, करंट अफेयर्स भी हम लोग का इसी प्लेलिस्ट में नहीं होगा तो आपको ऐड करवा दूंगा, नहीं तो अलग से यहाँ पे मैं प्लेलिस्ट बना दूंगा। करंट अफेयर्स के भी मैं टोटल चार लेक्चर्स लेने वाला हूँ, ठीक है। और उन चार लेक्चर से आपको एमटीएस में आपके करंट अफेयर्स भी देखने को मिलेगा। इसका एक लेक्चर हो चुका है और पूरा शेड्यूल तो मैंने इस वीडियो में दिया था, जो कि अभी मैंने कुछ दिन पहले पब्लिश किया था सीजीएल वाली स्ट्रैटेजी वीडियो में। तो अभी कुछ ही दिनों में, तो, चार पाँच दिनों में आपका पार्ट टू भी होगा, यानी टोटल आप ये मान के चलिए कि थर्टी सितंबर तक मैं चारों पार्ट खत्म करवा दूँ करंट अफेयर्स के लिए। करंट अफेयर्स के लिए सिर्फ आपको वो करना है नहीं, कुछ भी पेड यहाँ पे कुछ भी आपको करने की ज़रूरत नहीं, सब कुछ फ्री में कंटेंट अवेलेबल है जो भी आपको करना है। और इससे बेस्ट आपके लिए लास्ट टाइम में नहीं हो सकता। जैसे मैंने बताया सीजीएल का एग्जाम होगा नाइन सितंबर से, आप खुद ही खुद ही देख लीजिएगा कैसा क्या रुझान रहता है, लेकिन उसका इंतज़ार मत करिए, अभी से आप स्टार्ट कर लीजिए तो ज़्यादा फ़ायदे में रहेंगे। इसके अलावा एक काम और करिएगा, एंड that is कि एक QUIZ GROUP है, इस पर डेली क्विजेज रहती हैं आपकी, जैसे रीजनिंग की क्विज़ खत्म हुई है, जीके की क्विज़ का पूरा यहाँ पे आर्काइव बना हुआ है, और इसी तरह आपकी जीके और रीजनिंग के अलावा इंग्लिश की भी आपकी क्विज़ चलती है। तो इन क्विजेस को भी अटेम्प्ट करते रहेंगे तो भी अगेन फ़ायदे में रहेंगे, क्योंकि ये जो क्विजेज़ यहाँ पे रहती हैं वो एकदम to the point SSC specific ही रहती हैं, तो इनको डेली अटेम्प्ट करते रहें। लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है QUIZ GROUP का, और जो भी पीवाईक्यू सीरीज़ की जो हम लोग पीडीएफ वगैरह मतलब पीडीएफ वगैरह है वो यहाँ पे आपको मिल जाएगी इस चैनल पे parmar ssc, दोनों का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, ठीक है। बाकी हाँ, नोट्स के लिए अगर जो पीवाईक्यू सीरीज़ का पीडीएफ है उनके जो नोट्स हैं वो आपको एप्लीकेशन पे मिल जाएंगे। पीवाईक्यू सीरीज़ ऐसे करके कोर्स बनाऊंगा, लेकिन जो हम लोग पढ़ते हैं पीपीटी से स्लाइड्स वगैरह वो सारी पीडीएफ आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। ऑल राइट, thank you. बाकी अगर कुछ अगर डाउट है इसके अलावा भी तो आप कमेंट सेक्शन में ड्रॉप कर सकते हैं। बाकी तो बहुत सिंपल है strategy, पीवाईक्यू सीरीज़ करो, इसके बाद ये और करंट अफेयर्स भी आपको मिल ही जाएगा इसी प्लेलिस्ट में। तो करंट अफेयर्स की भी कोई आपको अलग से कुछ ना तो मैगजीन खरीदनी ना तो कुछ करना है, सिर्फ वीडियोज़ से ही आपका आराम से हो जाने वाला है। ऑल राइट, thank you, धन्यवाद।